आज हम आपको रिव्यू टैब के प्रोटेक्ट ब्लॉक के restrict editing ऑप्शन की जानकारी दे रहे हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आप अपने document में formatting और editing restrict कैसे कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपके डाटा में आपके अलावा कोई और किसी भी तरह की कोई editing या formatting ना कर पाए, तो microsoft ने हमें सुविधा दी है कि हम अपने document को पूरी तरह से सिक्योर बना सकें। चलिए हम आपको बताते हैं कि आप अपने word document को password से कैसे सुरक्षित करेंगे। आप देखेंगे एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर एक document लिया हुआ है और अगर आप अपने document को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जाना है रिव्यू टैब पर, और रिव्यू टैब पर जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा restrict editing का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे जाएंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा formatting रिस्ट्रिक्शंस का। अब formatting रिस्ट्रिक्शन का मतलब ये है कि अगर आप चाहते हैं कि आप अपने document में किसी भी तरह की कोई भी formatting को अलाउ नहीं करना चाहते हैं तो आप इस वाले बॉक्स पे टिक कर देंगे। अब इससे होगा क्या कि आपके document में अगर कोई बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन या किसी भी तरह की कोई कलर formatting करना चाहेगा तो वो formatting इसमें नहीं की जा सकेगी। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा editing रिस्ट्रिक्शंस। अब editing रिस्ट्रिक्शंस क्या चीज़ है, यहाँ पर देखिए लिखा है कि allow only this type of editing in the document, मतलब इसमें आप अलाउ कर सकते हैं यूज़र को कि वो इस तरह की editing कर सकता है, इसके अलावा कोई और editing नहीं कर सकता। जैसे हम चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ड्रॉप डाउन दिखाई देगा। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा ट्रैक चेंज का। ट्रैक चेंज को सिलेक्ट करने से होगा क्या कि आपके document में अगर कोई किसी तरह की कोई editing करेगा तो वो ट्रैक हो जाएगी। ट्रैक चेंज की वीडियो मैंने पहले बनाई हुई है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप लिंक के डिस्क्रिप्शन में जाकर के वहां से इसे देख सकते हैं, या फिर मैं आई बटन पर आपको इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसे चेक कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें कमेंट्स की, कि अगर आप कमेंट को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो आपके document में केवल कमेंट्स ऐड किया जा सकता है, इसके अलावा कोई और editing नहीं की जा सकेगी। तो नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है फिलिंग इन फॉर्म्स, यानी कि अगर आपने अपने document में किसी भी तरीके का कोई फॉर्म क्रिएट किया हुआ है और आप चाहते हैं कि यूजर केवल उस फॉर्म को फिल कर सके, यानी फिल करने की आप फ्रीडम देना चाहते हैं, तो उसके लिए आप इस ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नीचे की तरफ अगर हम बात करें नो चेंजेस रीड ओनली की, तो अगर आप इसको सिलेक्ट करते हैं तो आपके document में किसी भी तरह की कोई भी चेंजेस नहीं की जा सकेगी, ना ही ट्रैक चेंज किया जा सकेगा, ना ही कमेंट्स का यूज किया जा सकेगा, ना ही किसी तरह की कोई भी formatting की जा सकेगी। तो यहाँ पर हम फिलहाल नो चेंजेस रीड ओनली को सिलेक्ट करेंगे और इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा एक्सपेक्टेशन ऑप्शनल का। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, Select part of the document and choose user who are allowed to freely edit them. इसका मतलब ये हुआ कि आप यहाँ पर अपने document में किसी पार्ट को सेलेक्ट करके अलाउ करना चाहते हैं कि जो यूज़र हो वो उस पार्ट में चेंज कर सके, इसके अलावा आपके और किसी पार्ट में वो चेंज ना कर पाए, तो वो भी ऑप्शन आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब मान लीजिए हम इस वाले पेज पर कोई भी अलाउ नहीं देना चाहते, कि हम नहीं चाहते कि इसमें किसी तरह की कोई चेंजेस हो। इसके नीचे की तरफ अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर देखिए हमने एक और document क्रिएट किया हुआ है, तो हम इसमें चाहते हैं कि इसके पहले वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर editing हो जाए, तो इसमें हम परमिशन देना चाहते हैं कि इसमें कोई भी यूज़र चेंज कर सके, बाकी के किसी भी क्वेश्चन में editing ना हो पाए। इसके अलावा अगर आप किसी और document को भी अलाउ करना चाहते हैं कि यूज़र उसमें भी चेंजेस कर सके, तो उसके लिए आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल को प्रेस करके रखना है और स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आ जाना है। और नीचे की तरफ आने के बाद मान लीजिए हम यहाँ से इस पूरे के पूरे मैटर को सिलेक्ट कर लेते हैं, इस पूरे मैटर को जो हमारा यूज़र हो वो इसको चेंज कर पाए। इसके अलावा और थोड़ा सा नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद मान लीजिए हम इस वाले मैटर को भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। ध्यान रहे कि आपको कंट्रोल को दबा के रखना है, तभी आप एक साथ काफ़ी सारे टेक्सेस को या काफ़ी सारे document को सेलेक्ट कर पाएंगे। तो मान लीजिए हमने तीन जगह पर यहाँ पर परमिशन दे दी है कि हम तीनों जगह पे चाहते हैं कि यहाँ पर editing की जा सके और इसके अलावा मेरे पूरे document में कहीं पर भी कोई भी editing ना हो, तो उसके लिए आप यहाँ पर इन तीनों को सिलेक्ट करके यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एवरीवन का। इस एवरीवन वाले ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लीजिए। एवरीवन को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे येस स्टार्ट इन्फोर्सिंग प्रोटेक्शन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको अपना password इनपुट करना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर password दे देते हैं और नीचे की तरफ हम कंफर्म password दे करके यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने जिस document को अलाउ किया था वो यहाँ पर आप देखेंगे हाईलाइट हो जाएगा। मैं एक बार आपको स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ। ऊपर की तरफ आप देखेंगे हमने इसको अलाउ किया था और नीचे की तरफ आप देखेंगे तो हमने इन दोनों पैराग्राफ को यहाँ पर अलाउ किया था, जो कि यहाँ पर हाईलाइट होकर के आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है highlights the reason I can edit. मतलब अगर हम इस पर टिक मार्क रखते हैं तो हमने जिस जिस document को परमिशन दी थी कि हम उसमें editing कर सकें वो सभी document यहाँ पर आप देखेंगे हाईलाइट हो जाएंगे। हमने तीन डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर अलाउ किया था तो वो तीनों के तीनों डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर हाईलाइट होकर के दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इसे हाईलाइट नहीं रखना चाहते हैं तो आप इस टिक मार्क को यहाँ से हटा दीजिए, आपका ये जो हाईलाइट word था वो यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे ऊपर की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है फाइंड नेक्स्ट रीजन का। अब मान लीजिए हमें कैसे पता चले कि हम किस document में editing कर सकते हैं और किस document में editing नहीं कर सकते, क्योंकि हाईलाइट वाले ऑप्शन को तो हमने यहाँ से हटा दिया है। अब इसके बाद आप देखेंगे जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली हमें वहां पर ले जाएगा जिसके अंदर हम editing कर सकते हैं, जिसकी हमने परमिशन यहाँ पर दी हुई है। इसके बाद जैसे हम वापस से फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ये हमें अगले वाले document पे जंप करा देगा जिसके अंदर हम एडिट कर सकते हैं। और उसके बाद वापस से अगर आप फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे तीसरे वाले document पर भी हमें जंप करा देगा। और उसके बाद वापस से अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाएगी जिसमें लिखा होगा Word has finished searching the document. इसने सभी डॉक्यूमेंट को सर्च कर लिया है, आप इतने ही डॉक्यूमेंट को यहाँ पर एडिट कर पाएंगे। इसके बाद आप देखेंगे हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है show all region I can edit का। इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इससे होगा क्या, यानी जिन डॉक्यूमेंट्स को हमने यहाँ पर परमिशन दे रखी थी कि हम उसमें एडिट कर पाएँ, वो सभी के सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आप देखेंगे हाईलाइट हो जाएंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पर हाईलाइट्स को सिलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद मैं आपको यहाँ पर एडिट करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर दीपक की जगह पर कुछ और लिखना चाहते हैं। मान लीजिए हमने दीपक को सिलेक्ट किया और यहाँ पर हमने लिख दिया कमल, तो आप देखेंगे आसानी से हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पर एडिट किया जा रहा है। और इसके अलावा अगर मान लीजिए हम यहाँ पर किसी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके होम टैब में जाकर के यहाँ से इसे बोल्ड या इटैलिक करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बिल्कुल हाइड है, क्योंकि हमने यहाँ पर इसकी परमिशन इसको नहीं दी है। तो मैं दिखा देता हूँ कि अगर आप इसकी परमिशन देते हैं तो आप क्या इसको चेंज कर सकते हैं या नहीं। तो इसके लिए हम मान लीजिए स्टॉप प्रोटेक्शन पे क्लिक करते हैं और वापस से password को डाल करके हम यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन को हटा देते हैं। और हटाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारा जो पहला वाला ऑप्शन था formatting रिस्ट्रिक्शंस का, इसको यहाँ से हम हटा देते हैं। इसे हटाने के बाद हम यहाँ पर यस स्टार्ट इन्फोर्सिंग प्रोटेक्शन पे वापस से क्लिक करेंगे और फिर से यहाँ पर हम password दे करके इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद अब मान लीजिए हम किसी टेक्स्ट को यहाँ पर बोल्ड करना चाहते हैं या इटैलिक करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं होम टैब में वो सारी formatting यहाँ पर अनहाइड हो चुकी है। अब यहाँ पर चाहे आप कलर फिल करना चाहें, चाहे आप इसे बोल्ड करना चाहें, इटैलिक करना चाहें, अंडरलाइन करना चाहें, तो आप आसानी से उसके अंदर editing यहाँ पे कर सकते हैं। या फिर इसके अलावा आप यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा टाइप भी करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और आप अपने डॉक्यूमेंट में कुछ पार्ट को यहाँ पर अलाउ भी कर सकते हैं कि कोई भी यूज़र उसमें अगर एडिट करना चाहे या उसके अंदर किसी भी तरह की कोई formatting करना चाहे तो आप उसको यहाँ पर अलाउ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।